तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अगर bhinn ka Jod और bhinn ka Ghatav और bhinn ka Guna एक ही क्वेश्चन में एक साथ दिया रहे तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे Solve करते हैं, आसान से आसान विधि क्या है ना, हम इस वीडियो में सीखेंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपसे वादा करता हूं कि अगर आपके सामने कोई भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा ना तो आप उसको काफ़ी आसान तरीका से Solve कर लेंगे। तो देखिए ये जो स्क्रीन पर दिख रहा है ना, ये हमारा पहला क्वेश्चन है और ये है हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन। दोनों क्वेश्चन को बिल्कुल ही आसानी Solve करेंगे, बस इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। और वीडियो पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। तो देखिए हमारा जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है माइनस सात बटा दो, इसमें जोड़ना है ग्यारह बटे चार और घटाना है तेरह बटे दो और फिर जोड़ना है तीन बटे सात। ये प्रक्रिया आपको एक साथ करना है, कैसे करेंगे, आसान विधि क्या है। तो देखिए जब भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन मिल जाए, यानी एक ही क्वेश्चन में जोड़ भी हो और घटाव भी हो और फिर जोड़ हो, तो उस कंडीशन में करना क्या है, सिंपल सा, जैसे हम bhinn ka Jod या bhinn ka Ghatav Solve करते हैं ना, वही प्रक्रिया यहाँ पर भी यूज करना है। देखिए यहाँ पर जो भी बाटा के नीचे वाली संख्या है ना, इन सभी का हम एक साथ एलसीएम निकालेंगे, यानी दो कमा चार कमा दो कमा तीन का हमको सबसे पहले एलसीएम यानी लघुत्तम समापवर्तक निकालना होगा। तो यहाँ पर देखिए दो कमा चार कमा दो कमा तीन का जब एलसीएम निकालेंगे ना, तो एलसीएम का नियम होता है कि कम से कम संख्याओं से कटाने का प्रयास करना है और इन संख्याओं में से कम से कम दो संख्या कटना ही चाहिए। तो देखिए दो से एक दो तीन संख्या कटेगा, यानी दो से अधिक संख्या कट रहे हैं तब तो बहुत अच्छा है, कम से कम दो संख्या कटना चाहिए। तो देखिए दो से कटाएंगे दो को, तो दो के पहाड़े में दो है, एक बार में कम है तो कमा, दो के पहाड़े में चार है, दो दूनी चार, दो बार में कम है तो कमा, दो के पहाड़े में दो है, एक बार में कम है तो कमा, दो के पहाड़े में तीन नहीं है तो इसको ज्यों कहते हैं उतारेंगे। अब दो और तीन जो है आगे नहीं कटेगा, आप क्या करेंगे, गुना करेंगे। देखिए हमने यहाँ पर दो से कटाए तो लिखेंगे दो, यहाँ पर नीचे लाइन में दो और यहाँ पर आपका तीन, सभी का गुना करेंगे। देखिए दो दूनी के चार और चार तीन के हो जाएगा आपका यहाँ पर बारह, यानी दो कमा चार कमा दो कमा तीन का जो एलसीएम होगा ना हमारा बारह हो जाएगा। तो देखिए करना क्या है, सिंपल सा, जितना बड़ा क्वेश्चन है ना सबसे पहले उतना बड़ा एक लाइन खींचना है। तो यहाँ से लेकर हम यहाँ तक एक लाइन खींचेंगे और बीचों बीच नीचे जो भी हमारा एलसीएम बारह आया है ना उसको यहाँ पर लिख लेना है। लिख लिया हमने। अब देखिए उसके बाद क्या करना है, दो चार दो तीन का एलसीएम बारह निकाला है ना, तो अब इसी दो से इस बारह में भाग करेंगे और जो भी भागफल आएगा ना उसका गुना करेंगे दो के ऊपर वाले नंबर में और यहाँ पर ऊपर में लिखेंगे। दो से भाग करेंगे बारह में तो दो के पारा में बारह जो है छः बार में आता है, दो छः का होता है बारह, यानी दो से भाग करेंगे बारह में ना तो बारह जो है दो से छः बार में कटेगा, यानी भागफल आपका छः आएगा। तो उसी छः का गुना करेंगे इस दो के ऊपर नंबर माइनस सात में, तो छः सत्ते हो जाएगा बयालीस और माइनस है तो माइनस, यानी यहाँ पर आपका माइनस बयालीस हो जाएगा, प्लस है तो प्लस।
चार से भाग करेंगे बारह में तो चार तीन के बारह यानी तीन बार में कटेगा बारह, यानी भागफल आपका तीन आएगा। उस तीन का गुना करेंगे ग्यारह में ना तो ग्यारह तीन हो जाएगा आपका तैंतीस, माइनस है तो माइनस। फिर दो से भाग करेंगे बारह में तो दो छः के बारह छः बार में कटेगा, यानी भागफल आपका छः आएगा। उस छः का गुना करेंगे तेरह में ना तो तेरह छः के हो जाएगा आपका यहाँ पर अठहत्तर, प्लस है तो प्लस। तीन से भाग करेंगे बारह में तो तीन चौका बारह चार बार में कटेगा, और चार का गुना करेंगे सात में तो चार से हो जाएगा आपका यहाँ पर अट्ठाईस। अब देखिए सिंपल सा करना क्या है, जो भी माइनस वाली संख्या है ना इसको एक तरफ करके जोड़ना है और जो भी प्लस वाली संख्या है इसको एक तरफ करके जोड़ना है। तो देखिए यहाँ पर क्या है माइनस बयालीस, तो लिखेंगे माइनस बयालीस और यहाँ पर क्या है माइनस का अठहत्तर, उस पर प्लस का तैंतीस है और प्लस का यहाँ पर आपका अट्ठाईस है। अब देखिए बाटा में क्या है बारह है तो बाटा में बारह लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है माइनस बयालीस, यहाँ पर क्या है माइनस अठहत्तर, तो देखिए माइनस माइनस होता है प्लस, लेकिन चिन्ह माइनस का ही रहता है। देखिए माइनस माइनस प्लस, इन संख्याओं को हम क्या करेंगे जोड़ेंगे, लेकिन चिन्ह माइनस का ही लगाएंगे। देखिए यहाँ पर सबसे पहले माइनस लगाएंगे और इन दोनों को जोड़ेंगे। देखिए आठ में जोड़ेंगे दो तो दस होगा, दस का जीरो हासिल वन, सात में जोड़ेंगे चार तो सात चार ग्यारह और एक हासिल है तो आपका हो जाएगा बारह। प्लस है यहाँ पर तो प्लस लगाएंगे, चूँकि प्लस प्लस होता है प्लस, यानी इन दोनों संख्याओं को जोड़ेंगे और चिन्ह प्लस का ही रहेगा। तो देखिए आठ में जोड़ेंगे तीन तो आठ तीन ग्यारह का एक हासिल एक, और दो में जोड़ेंगे तीन तो दो तीन पाँच और एक हासिल है तो आपका हो जाएगा यहाँ पर छः। अब देखिए बाटा में बारह है तो बाटा में यहाँ पर बारह लिख देंगे। अब देखिए माइनस एक सौ बीस में जोड़ना है इकसठ, तो देखिए माइनस प्लस होता है माइनस, और चिन्ह किसका रहेगा तो देखिए चिन्ह उसी का रहेगा जो दोनों संख्याओं में बड़ा संख्या होगा। तो बड़ा संख्या कौन है, इकसठ बड़ा है कि एक सौ बीस बड़ा है, तो सर जी एक सौ बीस बड़ा है, तो इसके पहले क्या है माइनस का चिन्ह है ना, तो यही चिन्ह यहाँ पर लगेगा। बड़ा संख्या के पहले जो भी चिन्ह रहता है ना उसी चिन्ह को लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जीरो में से एक घटाने तो नहीं घटेगा, तो इसमें से कहाँ से लेंगे, तो ये हो जाएगा आपका दस और यहाँ पर आपका एक बचेगा, तो दस में से एक घटाएंगे ना तो आपका हो जाएगा यहाँ पर नौ। अब यहाँ पर एक बचा और यहाँ पर पहले से एक है तो ये हो गया ग्यारह, ग्यारह में से छः घटाएंगे ना तो यहाँ पर हो जाएगा आपका पाँच, और बाटा में यहाँ पर क्या है बारह है तो बाटा में बारह लिखेंगे, और माइनस का उनसठ बटा बारह, ये हो गया इस पहले क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसी को Solve करने के बाद आप किसी भी क्वेश्चन को काफ़ी आसान तरीका से Solve करेंगे, जो कि इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपके सामने आता है तो। तो देखिए इसमें क्या करना है, तो इसमें करना है देखिए अंठावन बटा तीन है, इसमें जोड़ना है ग्यारह बटा दो, घटाना है सात बटे चार और गुणा करना है बारह बटे सात से। यानी गुणा का चिन्ह यहाँ पर एक्स्ट्रा आ चुका है, जोड़ का चिन्ह है, घटाव का चिन्ह और गुणा का चिन्ह है। तो जब भी एक ही क्वेश्चन में जोड़ का चिन्ह हो, घटाव का चिन्ह हो और गुणा का भी चिन्ह हो, तो इस कंडीशन में आपको यूज करना है BODMAS ka niyam, यानी बोडमास रूल का यूज करना है। बोडमास रूल कहता है कि अगर एक ही क्वेश्चन में गुना है, जोड़ है, घटाव है, तो सबसे पहले आपको गुना को Solve करना है उसके बाद जोड़ को और अंत में घटाव को। तो देखिए यहाँ पर जोड़ और घटाव रहे ना तो इसको हम एक साथ कर सकते हैं, लेकिन अगर गुणा है ना तो सबसे पहले गुणा को Solve करेंगे, उसके बाद जोड़, उसके बाद घटाव Solve किया जाता है। लेकिन जोड़ और घटाव हम एक साथ Solve कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। यानी BODMAS के नियम के अनुसार सबसे पहले हमको गुणा को Solve करना होगा। देखिए यहाँ पर क्या है सात बटा चार और गुना में क्या है बारह बटे सात, बाकी माइनस का जो भी इधर संख्या है इसको आपको रहने देना है, सिर्फ इस पहले भिन्न में गुना करना है दूसरे भिन्न से। देखिए चार से कटेगा बारह, देखिए चार के पहाड़ा में चार है एक बार में, और चार के पहाड़ा में बारह है, चार तीन के बारह तीन बार, यानी कटता है गुना। अब देखिए यहाँ पर सात के पहाड़े में सात है एक बार में, और ये सात के पहाड़े में सात है एक बार में कट गया। अब देखिए एक का गुना करेंगे तीन में तो आपका हो जाएगा तीन, और एक का गुना करेंगे एक में तो आपका यहाँ पर हो जाएगा एक। अब देखिए माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह, ग्यारह बटा दो है तो यहाँ पर आपका ग्यारह बटा दो, प्लस है तो प्लस, यहाँ पर आपका अंठावन बटा तीन है तो अंठावन बटा तीन जो है लिख देंगे। अब देखिए BODMAS के नियम के अनुसार हमने यहाँ पर गुना को Solve कर लिया है। अब उसके बाद जोड़ और घटाव आ गया। यहाँ पर देखिए जोड़, यहाँ पर क्या है घटाव, तो जोड़ और घटाव को सबसे पहले जोड़ को Solve किया जाता है BODMAS नियम के अनुसार, लेकिन जोड़ और घटाव जो है ना एक साथ Solve कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। तो एक साथ Solve करने के लिए करना क्या है, देखिए इस बाटा के नीचे यहाँ पर तीन है और इसके बाटा के नीचे यहाँ पर दो है और इसके बाटा के नीचे यहाँ पर एक है। तो तीन, दो और एक का सबसे पहले एलसीएम यानी लघुत्तम समापवर्तक निकालना होगा। तो यहाँ पर देखिए तीन कमा दो कमा एक का एलसीएम निकालेंगे ना, तो तीन और दो या एक ये किसी भी संख्या से, ये तीनों संख्याओं में से कोई भी संख्या एक साथ नहीं कट सकता है। देखिए अगर हम एक से कटाएंगे ना तो एक से कटाएंगे तो वापस यही संख्या यहाँ पर आ जाएगा, तो एक से तो हम कटाते नहीं, चूँकि एक से कटाने का फ़ायदा होता नहीं है। एक से बड़ा क्या है दो, अगर दो से कटाएंगे ना तो दो से केवल यही दो कटेगा, तीन और एक नहीं कटेगा। यानी कम से कम दो संख्या कटना चाहिए, यही नियम होता है। कम संख्या से कटाने का प्रयास करना होता है और इन संख्याओं में से कम से कम दो संख्या कटना ही चाहिए। तो हमारे ख्याल से किसी भी संख्या से ये दो संख्या नहीं कट सकता है, तो ये जो है नहीं कटेगा। अब एलसीएम निकालने के लिए इन दोनों का गुना करेंगे, तीन का गुना करेंगे दो में और एक का गुना नहीं करते हैं चूँकि एक से गुना करने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो तीन का गुना करेंगे दो में, तीन दोनों की आपका जो एलसीएम है ना छः हो जाएगा। तो देखिए करना क्या है, जितना बड़ा क्वेश्चन है उतना बड़ा एक लाइन खींचेंगे और बीचों बीच नीचे जो एलसीएम छः है ना उसको लिख देंगे। अब तीन से भाग करेंगे छः में तो भागफल आपका दो आएगा और दो का गुना करना है अंठावन में, तो देखिए दो आठ एक हो जाएगा आपका सोलह, सोलह का छः हासिल वन और दो का गुना करेंगे पाँच में दो पंजे दस और एक हासिल है तो आपका हो जाएगा ग्यारह। इन्हें दो का गुना करेंगे अंठावन में तो आपका एक सौ सोलह आएगा, प्लस है तो प्लस। अब दो से भाग करेंगे छः में तो दो तीन छः, तीन बार में कटेगा छः, यानी भागफल आपका तीन आएगा। उस तीन का गुना करेंगे ग्यारह में तो यहाँ पर हो जाएगा आपका तैंतीस, माइनस है तो माइनस। एक से भाग करेंगे छः में तो भागफल आपका छः आएगा, छः का गुना करेंगे तीन में तो छत्तीस हो जाएगा आपका अठारह। अब देखिए इसके पहले कोई भी चिन्ह नहीं है तो समझिए यहाँ पर प्लस है, ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए छः में जोड़ेंगे तीन तो नौ, एक में जोड़ेंगे तीन तो चार, और ये वाला एक यहाँ पर उतार देंगे, माइनस क्या है अठारह और बटा में क्या है यहाँ पर छः है। अब देखिए सिंपल सा, नौ में से आठ घटाएंगे तो एक हो जाएगा, चार में से एक घटाएंगे तो तीन हो जाएगा, और ये वाला एक जो है ज्यों का त्यों उतार देंगे, और एक सौ इकतीस बटा छः ये हो गया इस सेकंड क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो दोस्तों देख सकते हैं कितने आसान तरीका से अगर bhinn ka Jod, bhinn ka Ghatav और bhinn ka Guna रहे तो Solve किया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, और इस चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी जो भी मैथ की तैयारी हमेशा चलती रहेगी और आपका मैथ काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा।